हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू दे एकिसाम हैकर योटूब चैनल दोस्तों UPSC 2016 के प्रिलिम्स में इन्वार्मेंट और जिग्राफिस से जो क्योसन पूछे गए थे टोटल 19 क्योसन पूछे गए थे उसमें से आलेटे हम लोग यहां पर 5 जो प्रशन है उसको डिस्कस कर लिया है पिछले वीडियो में आज हम लोग दोस्तों यहां पर 5 जो हमारी नेक्ष्ट हमारी जो प्रशन है उसको हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज का यहां पर पहला प्रश्ण है What are the importance of the United Convention to combat desertification यानि कि जो हमारी UNCCD United Nation Convention on Combat desertification जो हमारी 1992 में जो हमारी बना था उसका क्या यहां भी importance है तो पहला इस्टार में दिया है It aims to promote effective action through innovative national program and supporting international partnership दूसरा दिया है It has the special particular focus on South Asia and North Africa region and its secretariat facilitate the allocation of major portion of financial resources to this region देखो दूसरा इस्टार्ट में हमारी गलत हो जाती है क्योंकि यहां पर combat desertification पूरे world में जो desertification हमारी हो रही है ecosystem को जो loss हो रहा उसको यहां पर दूर करने की कोशिस कि जाएगे तो इस्पेसल इहां पर focus South Asia यहां हमारी North Africa नहीं है यहां पर सारे पूरे अर्थ में इसको focus किया जागा दूसरा इस्टार्ट में हमारी incorrect हो जाती है तीसरा इस्टार्ट में हमारी बिलकुल ही सही है देखो पहला इस्टार्ट में हमारी यहां पर सही है क्योंकि यह हमारी Global Partnership अब और से इंटरनेशन पार्टनर्सीप है जिसमें से जो हमारी climate सोरी डिजर्टिफिकेशन जो प्रॉलम हो रही है डिजर्टिफिकेशन होने से हमारी land भी प्रॉलम को दूर करने के लिए यहां पर ग्लूपल पार्टनर्सीप बनाए गया है और इससे हमारी इस प्रॉलम को बॉटम आप अपरोच से दूर किया जागा लोकल पार्टिफिकेशन हमारी इसमें की जाएंगे ठीक है तो वन हमारा वन और थ्री इसका अंसर हो जाएगा वन का सी वन एंड थ्री वन ले तो आज का दूसरा है है पर प्रॉशन देख लेंगे दोस्तों इन वीच अब फॉल्वेंग रीजन आफ इंडिया are you most likely to come across the great Indian hornbill in its natural habitat देखो great Indian hornbill आप देखोगे तो एक colorful एक पच्छी होता है जिसकी आप life देखोगे लगमों में 50-50 year के आसपास है अभी मारी vulnerable category में आती है ठीक है IUCN में और इसकी आप देखोगे तो जो habitat है वो हमारी देखोगे यहाँ पर confusion में great Indian bastard एक है जो राज्थान की रिजन में पाया जाता है लेकिंगे यहाँ पर hornbill के बारे में बत किया है इसका natural habitat है इंडिया में आप देखोगे तो western घाट इसके लावा हिमाले रिजन में यानि कि आपको western हिमाले में भी देखने हो बलेंगे इस्टन पुरा हिमाले या नौर्थ इस्टन इस्टेट में है अब बहुत सारे ट्राइबल पॉपलेशन का कल्चरल का पार्ट भी है हमारी hornbill इसके लावा आप देखोगे हिमाले रिजन और पुरा नौर्थ इस्टन इस्टेट में आपको पाया आता है यह हमारे दो का D answer हो गया आज का तीसरा क्रेशन दोस्ते या पे the FAO Food Agriculture Organization जो आपको UN का एक पार्ट है ठीक उसके बारे में दिया गया तो FAO accord the status of globally important agriculture heritage system ठीक है गयास to traditional agriculture system what is the overall goal of this initiative ठीक है तो उससे में दोस्तों FAO ने यहाँ पे जो food security या आप बोल सकते हो कि biodiversity को food से जोडते हुए इन्होंने यहाँ पे agriculture heritage जो system है उसको यहाँ पर identified किया गया था उसे बहुत सारे आप site पर देखोगी जहाँ पर proposed भी है और यहाँ पर किये भी जा रहे है ठीक है तिसमें क्या है कि जो उसमें area को जो ध्यान दिया आइडिन्फाइड किया थे उसमें इको सिस्टम के रेजिलियंट और ट्रेडिशनल जो वहाँ पर नॉलेज है उसको यहाँ पर कंजर्ब करने की वहाँ पर बोला गया है गया थे पर तहाँ पर यह स्टम में देख है थे लिए है और टुम्प पर वाइड बॉडर्न टेखनोलोजी ट्रेनिंग एंद जो अटन्पाइड गया थे इस ऑपला इस्टम दिया है दूसरे इस्टम में दा इडिन्फाइड द सेफगार्ट इको फ्रेंड जारा रहा थे प्रोड इसको आप देखो कि तो हमारी स्टेटिन जो है यह हमारी सिर्फ दूसरा ही हमारी सही है यहाँ पर तीन का भी हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर इसको यहाँ पर सपोर्ट करने की बात की गई है तीसरा कमारा भी इसका आंसर हो जाएगा तो आज का चाथा क्यों दोस्तों वीच आप फॉल्विंग इस आर ट्रिबूटरी आप ब्रह्म पूत्रा तो आप देखो के यह हमारी तिपत से ओरिजिन होती है और अरुडांचर प भी तो घोए तो आप देखोगे तो यहां पर आप देखोगे तो यहाँ पर ठीक है तो हमारी राइट बेंग्स ट्रीविट्रोटीज उए-ट dos यहां पे देखो दिबांग कमेंग लोहीथ तिनों ही हमारी यहां पे ट्रीविटीज है तो यहां पर जाएगा चार का डी 1 2 & 3 जिसमें से आप देखोकर दिबांग बंग और लोहित हमारी left bank tributaries हैं और coming हमारी right bank tributaries है इसके लाख सुबांसरी भी आपको यहां पर देखने हो भिलेंगे tributary यहां चार का डी answer हो गया है आज्ट की पांच पाक्राक्षण दोस्स लाश्ट क्रिशन देखते हैं left side में आपको दिया गया है term saw in the news and right side में आपको origin दिया गया है तो NX first one country ठीक NX one country आपको देखने में भी लेंगे Paris जो climate change हुआ था उससे हम निकल काई थी जिसमें developed country और developing country कुछ यहां पर सामिल किया गया है NX one countries में जो कि climate change को रोकने के लिए यहां पर जो अपना contribution देंगे ठीक के देखने में निकल के आई थी तो Cartagena Protocol से यहां पर इसका origin नहीं है कि Cartagena Protocol आप देहोगे तो किसकी बात की जाती है बायो सेप्टी की बात के जाती है Cartagena Protocol जो हमारे CBD से origin हुआ था तो पहला इस्टेट में हमारे incorrectly matched है दूसरा हम दिया है certified emission reduction नागयो नागयो प्रोटोकाल देखो certified emission नागयो प्रोटोकाल आपको यहां पर देखने भी लेंगे कि जो हमारी फियर इक्विटिवल जो डिस्टिपिशन होती है बायो डायवर्स्टी के लिए रिलेटेट उससे देखने को मिलती है ठीक है दूसरा इस्टेटम भी हमारी गलत है तिसाद यह ग्रीन डिवल्पेंट मेकैनीजम यह हमारी क्योटोब प्रोटोकाल का आउचकोम है क्लीं डिवल्पेंट मेकैनिजम ठीक है तो तीस्तरा हमारा सही हो जाता है क्लीं डिवल्पेंट remains मेकनेजम से क्या करते हैं साटिफाइड जो इमिशन होती है रिडक्षन उसकी की जाती है कि कितना किसको क्या रिडियूस करना है और जो डेवलेप्मेंट की मैकनेजम होने चीह हो हमारी प्रो क्लाइमेट चेंज ग्रीन हाउस गैस ज्यादा इमिशन ना करें ऐसे पांच का वारे सी हमारा आंसर हो जाएगा ठीक है तो पांच का सी थ्री उनली तो आज किस वीडियो में यहाँ पर दस क्यूंट को डेस्ट की आई होप यहाँ जो डेस्ट की आपको पसंद आए होगे थैंक्यो पर वाचिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपी झाले वीडियो